अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। और आज मैं बना रही हूँ सिंपल सी methi ki sabzi, मेथी और मूंग की दाल डाल के मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। तो यहाँ पर ना मैंने एक प्याज स्लाइस करके ले ली हूँ और थोड़े से हरी मिर्ची भी पतले लंबे लंबे ऐसे कट करके ले ली हूँ, या तो चीर मार के भी ले सकते हो। और उसमें थोड़ा सा नमक डाल के ना थोड़े से तेल में मैं इसको थोड़ा सा भून लूँगी। तो प्याज ना कच्ची पक्की रखनी है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, यानी कि रेड नहीं करना है इसको, सिर्फ कच्ची पक्की रखनी है। सिंपल सी रेसिपी है, बहुत लोग बहुत तरीके से बनाते हैं, मैं अपने तरीके से शेयर कर रही हूँ आपको, अपने तरीके में जो बनाती हूँ मैं तो वो शेयर कर रही हूँ मैं। तो ये देखिए प्याज थोड़ी सी भून के फिर उसमें मैंने ऐड की हूँ टमाटर, ये भी मैंने रफली ऐसे ही स्लाइस की हूँ मैंने। अब ये थोड़े से जब गल जाएंगे ना टमाटर, तब इसमें आगे के मसाले डालेंगे, यानी कि जो भी मैं डालूँगी मैं शेयर करूँगी आपके साथ। सर्दियों में तो वैसे भी मेथी खाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। मेथी मुझे तो ऑल सीज़न मेथी मेरी फेवरेट है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऐड की हूँ थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है और वन टीस्पून धनिया पाउडर है। अभी इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको अच्छे से मिक्स करके ना फिर इसमें ऐड करूँगी मैं मेथी। मेथी मैंने पत्ते तोड़ ली थी इसके और अच्छे से वॉश करके मैंने ड्रेन करने छन्नी में रख ली थी उसका पानी निकलने के लिए। तो ये थोड़ी सी मेथी डाल के पहले मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी प्याज टमाटर में। और इसको मिक्स करने के बाद में ना फिर मैं इसमें ऐड करूँगी मूंग की दाल। तो ये आपकी चॉइस है, जितनी आपको दाल डालना है डाल सकते हो, ऐसा कुछ उसका फिक्स क्वांटिटी नहीं है। तो ये भी मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। ये मैं इसके लिए मिक्स कर रही हूँ पहले ही थोड़ा थोड़ा डाल के, के बाद में ना इकट्ठा मिक्स करने के लिए जमता नहीं है फिर, मतलब जो देखिए ये जो है ना भगोना फिर भर जाएगा, फिर वो आप मिक्स कर नहीं पाओगे बराबर। तो इसके लिए थोड़ी थोड़ी सी डाल के मिक्स कर लेना। तो ये सब अच्छे से डाल के मैंने फिर इसको मिक्स करके अभी ढक के रख दी हूँ। और खुलने के बाद में, और ये दाल ना थोड़ी सी कच्ची पक्की रखना है।
ये बन के रेडी हो चुकी है हमारी टेस्टी सिंपल methi ki sabzi मूंग की दाल के साथ में, और बहुत ही अच्छी लगती है। इसको आप चावल की रोटी के साथ में, जवारी की रोटियों के साथ में, या तो प्लेन चपाती के साथ में, कोई भी चीज़ के साथ में आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है। इसके साथ में खट्टी दाल बनाएंगे ना तो उसके साथ में भी बहुत अच्छी जाती है ये। तो ये हमारी methi ki sabzi की फाइनल लुक है। आप लोग भी बनाना, ट्राई करना और बनाने के बाद में कैसी लगी आपको मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक नेक्स्ट रेसिपी में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।